बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome to this class. इस छोटे से सेशन में, छोटे सी वीडियो में हम लोगों ने बात करनी है energy budget की, जो कि काफ़ी प्रॉब्लमेटिक टॉपिक्स हो टॉपिक हो सकता है कभी कभार, क्योंकि इसमें एक चीज़ आती है, बच्चे हमेशा कंफ्यूज रहते हैं कि इसमें 36 एटीपी प्रोड्यूस होते हैं या 38 एटीपी प्रोड्यूस होते हैं। तो अगर हम इसके हवाले से बात करें, इसमें जो तीन स्टेप्स हैं जहाँ पे एनर्जी प्रोड्यूस होती है, सबसे पहले ग्लाइकोलाइसिस की बात करते हैं। देखिए, ग्लाइकोलाइसिस में टोटल जो एटीपी प्रोड्यूस होने हैं वो चार एटीपी प्रोड्यूस होते हैं, ठीक है। लेकिन क्योंकि ग्लाइकोलाइसिस में दो एटीपी माइनस भी होंगे, प्रेपरेटरी फेज़ में वो इस्तेमाल भी हो रहे होते हैं, तो दैट्स वाई हम यहाँ पे ये कहेंगे कि जो हमें टोटल नेट गेन है एटीपी का ग्लाइकोलाइसिस में, दैट इज़ टू एटीपी। दो एटीपी हमें ग्लाइकोलाइसिस में से मिल जाते हैं। अब ग्लाइकोलाइसिस में जो एनएडीएच प्रोड्यूस होते हैं, ये भी दो एनएडीएच प्रोड्यूस होते हैं। पायरुविक एसिड ऑक्सीडेशन या क्रेब्स साइकिल के जो एनएडीएच हैं, उनसे ये वाले एनएडीएच थोड़े से डिफरेंट होंगे। क्यों डिफरेंट होंगे? Because they are being produced in the cytoplasm. इसको इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन में जाने के लिए माइटोकॉन्ड्रिया में एंटर होना पड़ेगा। uh, आप ये कह लें कि माइटोकॉन्ड्रिया का एक टोल टैक्स है, उसने पर एनएडीएच एक एटीपी को खर्च करना है, तो बजाय इसके कि तीन एनएडीएच हमें रिसीव हो रहे हो, हमें पर एन तीन एटीपी हमें रिसीव हो रहे हो, पर एनएडीएच हमें दो एटीपी रिसीव होंगे। तो दो एनएडीएच हैं तो हमें यहाँ से चार एटीपी जो है वो मिल जाएंगे, ठीक है। पायरुविक एसिड ऑक्सीडेशन के अंदर भी हमें दो एनएडीएच मिलते हैं पर पायरुविक एसिड ऑक्सीडेशन, एक एनएडीएच है, टोटल दो पायरुविक एसिड हैं तो दो एनएडीएच हमें मिलेंगे, and these NADH will produce six ATP molecules. इसके बाद क्रेब्स साइकिल की अगर बात करते हैं तो हर एक क्रेब्स साइकिल में एक एटीपी प्रोड्यूस होता है या एक जीटीपी प्रोड्यूस होता है जो कि एटीपी के बराबर है। दो क्रेब्स साइकिल्स होती हैं तो दो एटीपी हमारे पास यहाँ पे बनेंगे, तो यहाँ पे भी दो एटीपी आ गए। हर एक क्रेब्स साइकिल में तीन एनएडीएच प्रोड्यूस होते हैं, क्योंकि क्रेब्स साइकिल दो हैं तो टोटल छः एनएडीएच प्रोड्यूस होंगे, which will result in the formation of 18 ATPs और सॉरी 18 ATPs प्रोड्यूस होंगे यहाँ पर। Let me write that write that again. और uh, हर एक क्रेब्स साइकिल में सिर्फ एक FADH2 प्रोड्यूस होता है। दो क्रेब्स साइकिल हैं तो दो FADH2 प्रोड्यूस होंगे, which will result in the formation of 4 ATP molecules. अब अगर हम इनको टोटल करते हैं तो we get 36 ATP molecules total. अगर आप यहाँ से जो ग्लाइकोलाइसिस वाले फोर हैं इनमें से ये वाले दो माइनस नहीं करते तो देन हमें 38 ATPs मिलते हैं, ठीक है। अगर आप इन दोनों को माइनस कर दें तो हमें 36 ATPs मिलते हैं। और ये इन दैट केस जब NADH जो पायरुविक एसिड सॉरी ग्लाइकोलाइसिस वाला NADH है, इसको माइटोकॉन्ड्रिया में एंटर होने के लिए जो टोल टैक्स है वो पे करना पड़ता है। कुछ ऑर्गेनिजम्स ऐसे होते हैं जिनमें NADH को माइटोकॉन्ड्रिया में वैसे ही एंटर होने दिया जाता है, तो इन those organisms 38 ATP ही होते हैं। लेकिन अगर आपको MDCAT में कभी भी क्वेश्चन पूछा जाता है energy budget के हवाले से, you will go with this answer. Thank you so much, see you in the next class.